नमस्कार मैं अम्रिताव बस्दर की बात में आपका स्वागत करते हूं खबरों से पहरे जीवन की तीन महत्पून टेग लाइन जिसका पालन हमें और आपको करना है अपने हाथ और मुँ हमेशा साफ रखें मास्क और सेनिटाजर का करे प्रयोग और दोगश की दूरी है जरूरी इन अहम बातों के साथ आई एक नजर डालते हैं आज की हेडलेंस पर वर्षों से संघर्सकर रहे बेटियों को मिलाने आए एनमडेसी इस पाथ सैयंत्र भू अधिग्रहन प्रभावित 61 बेटियों को नौकरी मिलने का रास्ता हुआ साफ सुकमा जेले के चावल घुटाले की जाच को लेकर भाजपा ने किया धर्ना प्रदर्शन राजपाल के नाम सौपा ग्यापन जीला इस तेरी कोरोना टास्क फोर्स की बैठक में सभी चेक पोस्ट पर 24 घंटे कोविड-19 की जाच करने कलेक्टर ने दिये निर्देश और शहर एवं आसपास के ग्रामीट छेत्रों में रुक रुक कर हो रही जमाजम बारिशे किसानों नेली राहात की सांस अब खबरे विस्तार से 36 घंटर राजमहिला आयोक की अध्यक्ष किरणमई नायक ने स्थानी कलेक्टरेट के प्रेणा कक्ष में कुल 98 मामलों की सुनवाई की इन में से 71 मामले एनमडी से इसपात सयंत्र के लिए भूमी अधिग्रहन से प्रभावित बेटियों की थी इन में से 61 बेटियों को नौकरी मिलने का रास्ता साफ हो चुका है और 10 बेटियों का मामला ऐसा है जिनमें जाच किये जाने के बाद इस्थिती सपष्ट हो पाईगी आज की सुनवाई के संबंद में जानकारी देते हुए कलेक्टरेट के आस्था कक्ष में पत्रकारों से चर्चा के दोरान स्रीमती नायक ने बताया और इस पूरे मामले में 71 बेटियों में से 61 बेटियों को तो नौकरी के लिए पात्र मान लिया गया है जितने भी सर्वे हुए थे और अभी आयोक के निर्देश पर भी जो सर्वे हुए उसमें 25 बारा 2006 की जो कट आउप डेट थी उसको सिरे से नकार दिया गया कलेक्टर साब के द्वारा भी और आयोक की ओर से अधिकरित समीती के सदस्यों के द्वारा भी और अन्तता इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि 10 मामले ऐसे हैं जिन में संभावता उन्हें वन टाइम सेटलमेंट मिल चुका है या नौकरी मिल चुकी है उनकी एक एनालिसिस कम चारिकता हैं वो हम आयोग राइपूर के माध्यम से पूरी करेंगे और आवेदिकाओं को अब दोबारा यहां सुनवाई के लिए आने की जरूरत नहीं हैं उनकी ओर से समीती के सदस्यों से सारी लिखा पढ़ी हमसे कम्प्लीट करा लेंगे नौकरी के लिए 2009 से संघर्षरत प्रभावित बेटियों में भी हर्च व्याप्त है जीला प्रसासन और NMTC के द्वारा 61 बेटियों को नौकरी दिये जाने पर राजी होने से खुसी जाहिद करते हुए कहा कि जिन 10 बेटियों के मामलों की जाच होनी है उनमें भी नियाय मि दिलने की बात कहते हुए प्रभावित महिला ने बताया तो मेरी बेटी को मेरे भाई के द्वारा जमीन दिया गया था क्योंकि वह बच्पन से वह बहुत उनको प्यार करते थे और वह उनके वीमारी में मेरी बेटी हमेशा उनकी सेवा करती थी हमको उमीद है कि ये 10 लोग करती ने मंगल्वार को संभागिस्तरी धरना दिया बसतर संभाग के सभी जिलों के भाच्रपा के वरिष्ट नेता जिलाध्यक्ष धरने में सामिल हुए बरस्ते पानी के बीच भाच्पानेताओं ने कांग्रेस सरकार कर जमकर हमला बोलती हुए कहा कि कांग्रेस में जिसमें शुक्मा जीले की चामल घोटाले की पाट दर्शिता से जाच करने और दोशियों पर अविलंब कारवाही करने की मांग की गई है कमिश्णर कारेले की सामने आज दोपर बारा बजे से तीन बजे तक भाश्पा का संभाग स्तरी धर्ना हुआ खरा मौसम और बरस्ते बादलों की बीच भाश्पा का धर्ना प्रदर्शन लगातर चलता रहा और संभाग के विभिन जीलों से आए भाश्पा के नेता कॉंगरेस सरकार पर जम कर बरस्ते रहे इस संबंद में पूर मंतरी केदार कश्रप ने बताया आज बस्तर संभाग के इस मुख्याले जग्दलपूर में चिंतलनार में जो फोटा केविन के रासन की जो हेरा फेरी की गई है कॉंगरेस की ये सरकार लगातार इस वनांचल छेतर में चावल जैसे मिद्दे को लेकर चावल का जो हमारे लोगों के लिए आवस्यक है और वहाँ पर लगबग सैक्रोटन क्यालते हैं अपने चावल क्यालते हैं इन्होंने भेरा फिरी की है और पूरे हमारे इस वनांचल के हमारे आजवासी बंदों का हक को मारा है वहाँ के रहने वाले बच्चों का पेट को काता है और उसी वी सेक्को लेकर का आज यहाँ पर धरना दिया जरा है राज्य सरकार पूरी तरीके से उदासिन है, किसी भी तरीके से कोई कारवाई करने से हीज़ा करें है, क्योंकि उनके लोग इसमें सलिप्थ है, और वो नहीं चाहते कि कोई इस तरह के मामले में उनके लोग फसे, और लगातार वो अपने लोगों को बचाव करने के जिसी से इस मामले को दबाने की कोशिज कर रहे हैं, लेकिन भारती जनता पार्टी चुपनी बैठेगी, इस बरस्ते पानी में भी हमारे भारती जनता पार्टी के सभी नेता वहां के सभी हमारे प्रमुख पदादिकारी आकर के पोविड नियमों का पालंग करते हुए आज यहां पर धरना प्रतसन करना है और यहां से इनकल करके हम कमिश्टर के पास जाएंगे और राज़पाल के नाम से ग्यापन सोपेंगे ताकि इस मामले को पूरे तरीके से पोस्ट में 24 गंटे 7 दिन पुलिस राज़श्व और स्वास्त विभाग के सयुग टीम के द्वारा कोरोना की जाज करने के निर्देश दिये हैं उक्त निर्देश महरानी इस्पताल के शहिद गुंडदूर हॉल में आयोजित जीला अस्तेरी कोरोना टास्क फोर्स की बैठक में दिये कलेक्टर स्री बंसल ने कहा कि कॉंट्रेक्ट ट्रेसिंग के कारे में कोई कोता ही नहीं बरते कोरोना पॉजिटिव आने वाले मरिजों के निकर्तम परिजनों और उनके संपर्क में आने वालों का प्रात्मिक्ता के आधार पर कोरोना की जाज की जाए मुख्य कारेपलन अधिकारी जीला पंचायत रीचा चावधरी ने कोरोना की टेस्टिंग की स्थिति की विकास खंडवार समिक्षा करते हुए कहा की टेक्सिंग की दर को बढ़ाया जाए और कॉंट्रेक्ट ट्रेसिंग में प्रात्निक कॉंट्रेक्ट को भचान कर सेंपल कल चंटम exist किया जाए को सावावी तुरंत किया जाए शाथ ही शहर व गर्मीड चेतरों में छोटे छोटे चोटे चंटमेंट जोन बनाया जाए ताकि नाखरिकों को देर्णिक उपयों के सामानों की दिक्कत नहों। कंटेंट में जोन में कोरोना टेस्टिंग टीम अलग से तैनात करें, जिससे टेस्टिंग के कारे को जल्द पुर्ण किया जा सके। बैठक में विकास खंडवार, पॉजिटिव वीटी प्रतिशत की स्थिती, होम आईसोलेशन की शमिक्षा की गई। सभी बैएमों को होम आईसोलेशन में रह रहे मरीजों को दवाई कीट का वितरण सुनिश्चित करने की निर्देश दिये। अब खबरे मौसम को लेकर, मानसुन का इंतजार कर रहे बस्तर वासियों के लिए राहत भरी खबर है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के लिए यलो अलर्ट जारी करते हुए, बस्तर समेत कोणना गाउं, दंतेवडा, शुक्मा, नारायनपूर, पीजापूर वा उससे लगे हुए जीलों में भारी बारिश वा एक दो जगों में बिजले गिरने की संभावना जताई है। हम आपको बता दे, जगदलपूर में सुबर से ही रुक-रुक कर जमा जम बारिश हो रही है। शहर के कई जगों पर नाली का पानी सडकों पर बह रहा है। वही निचली बस्ती में लगातर बारिश में जल जमाओ की स्थिती निर्मित हुई है। मौसम विभाग से वेग्यानिक एचपी चंद्रा ने बताया की एक निम्नदाप का छेत्र पस्चिम बंगाल की खाड़ी और उससे लगे उत्तर पस्चिम बंगाल उत्तर तटी आंद्रप्रदेश दक्षिन तटी उडिसा पर इस्तित है। इसके साथ उपरी हवा का पाती घेरा मध्य टोफो अस्वेरिक लेवल पर विस्तारित है। एक द्रोणी का कच्छ से निम्नदाप की केंद्र तक दक्षिन गुजरात, उत्तर मध्य महराष्ट, विदर्वच दक्षिन शत्तिसगर और उत्तरी तटी आंद्रप्रदेश होती हुए 1.5 किलो मीटर भारी वर्षा का छेत्र मुख्यत दक्षिन शत्तिसगर जाने की संभावना है। प्रदेश में अधिक्तम तापमान मेविशेज परिवर्तर होने की संभावना नहीं है। बस्तिर की बात जग्दलपूर। वक्त हो चल है छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद मिलते हैं कुछ और खबरों के साथ कई रंगों से सराबोर, कितनी ही कहानियों को समेते, कहीं विकास के सौपान, तो कहीं सरकारी दावे और उनका सच आतंक से दहलते जंगल, जमीन और जीवन साहस और धैरी से करवट लेती जिंदगी राज़ीती की चौसर के जाने अंजाने दाओ, व्यवस्था की खूबी, कमी और खामी खुबसूरत नजारे अब होगी हर बात हमारे साथ बस्तर की बात देश की जानी मानी इंटरनेट प्रोवाइडर कमपनी रेल टेल अब अपने शहर जगदलपूर में उपलब्त केबल टीवी और ब्रॉडबेंड पाईए एक साथ बहतर सर्वेस शांदार गुण बत्ता हमेशा एक जैसी स्पीड यारी 100 Mbps लॉंचिक अफसर पर पाईए विशेश शूट राज्य के शाष के करमचारियों हेतू 10 प्रतिशत की छूट साथ ही रेलवे करमचारियों के लिए विशेश शूट का प्रावधार इंटरनेट कनेक्शन हेतू ततकाल अपने केबल ओपरेटर से संपर करें या कॉल करें 9425262386 पर या 9617185020 पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत है बस्तर की बात में आए चलते हैं खबरों की ओर संसदी सचीव रेकचन जैन और महापौर सफीरस साहू शहर जीला कांग्रेस कमिटी के अधेश राजीव शर्मा ने शहर की मदव टेरिसा वाड में 93,45,000 रुपे की लागत से नाली निर्माड सीसी रोड निर्माड एवं डामरी करण कारे का भूमी पूजन एवं शिरा न्यास किया इस अवसर पर विधायक स्रीज जैन महापौर्ट श्रीमती सफीरा साहू ने कहा कि गड़बो नवा 36 गड़ की तरज पर गड़बो नवा जगदलपूर के लिए हम कृट संकल्पित है और मुख्यमंद्री तथा संसदी सशिव का सहयोग लगातर मिल रहा है शहर जीला कांग्रेस कमिटी के अध्यक्ष राजीव शर्मा ने संबोधित करते हुए कहा कि भाश्पा के 15 साल की सरकार में ठेकेदारों की विकास के लिए योजना बनती थी हमारी सरकार में अवाट के रोड नाली निर्मान कार के लिए योजना बना कर कार किया जा रहा है धरमपूरा सड़क चोडी करन का कार किया जा रहा है सड़क के बीचों बीच डिवाइडर बनाये जाने के बाद अनुपमा टौकिस से धरंपूरा जाने के मार्ग पर सड़क की दाई और काफी संख्या में पेड लगे हैं जिससे दुरघटना का खत्रा बना हुआ है इसलिए सड़क किनारे स्थित पेड़ों को स्थांतरित किये जाने का कारे चल रहा है लगभग 71 पेड़ों को यहां से हटा कर दर्पसागर की किनारे लगाये जाने की योजना है इसके लिए चल रहे कारे के दौरान धरंपूरा मार्ग पर आवागमन बादित हो रहा है कई बार यातायाद पुलीस के साथ आने जाने वालों के साथ बहस की सिती भी निर्मित हो रही है वही छेतर में कारे के दौरान विद्धुत प्रभाव भी बंद रहता है जिससे विवसाई वह स्थाने दिवासियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है इन पेड़ों को स्थांतरित किये जाने के दौरान पेड़ों की टहनियों को काटा जा रहा है इससे कुछ लोगों का कहना है की बड़े बड़े तहनियों को काटे जाने के बाद पेड़ को स्थांतरित कर लगाय जाने से यह पेड़ फिर से पहले की तरह हरा भरा होगा इस पर संदेह है हम आपको बता दें कि जब पेड़ों को काटे जाने की बास सामने आई थी तब इंद्रवती बचाओ अभियान से जुड़े सदस्यों ने पेड़ों को काटे जाने का विरोध किया था इसके पशात पेड़ों को स्थांतरित किये जाने का निर्णय लिया गया है पेड़ों को स्थानित किये जाने के कार शायद जीले में पहली बार हो रहा है इसलिए लोगों में उस्सुकता बनी होई है कि इन पेड़ों को किस तरह से दलपत सागत की किनारे स्थानित किया जाएगा वरिष्ट पूलिस अधिश्चक जितेनसी मीणा के मार्ग दर्शन में बस्तर पूलिस द्वारा लगातर अपराधिक तत्वों पर कारवाही की जा रही है इसी तारतम में 13 जुलाई को थाना कोतवाली को सुचना प्राप्त होई की कुछ व्यक्तियों के द्वारा अवे देसी महुआ शराप का परिवाहन ग्रामीर छेतर में जग्दलपूर की ओर किया जा रहा है सुचना पर फूलिश टीम के द्वारा कुमार बारा छेतर में एक मोटर साइकिल सीजी 17 केपी 56 में दो संदिग्द वेक्तियों की पहचान कर घेराबंदी कर पकड़ा गया जिसे पूश्ताश करने पर अपना नाम रूपदर बगेल एवं लकेश्वर बगेल निवासी तुसेल परपा छेतर का होना बताया तलाशी लेने पर उसके पास कुल 10 लीटर अवेद महुआ शाराब बरामत किया गया मामले में महुआ शाराब रखने के संबंध में दोनों के द्वारा संतोस जनक जवाब प्रस्तूत नहीं किया गया दोनों आरूपियों की विरूद्धारा 34 दो आपकारी अधिनियम के तहट प्रक्रण पंजिबत कर अनुसंधान में लिया गया है मामले में दोनों आरूपियों की कबजे में 10 लीटर देशी महुआ शराब और मोटर साइकल जबत कर दोनों आरूपियों को गिरफतार किया गया है चलते चलते आये फिर एक नजर डालते हैं आज की हैडलेंज पर वर्षों से संघर्स कर रहे बेटियों को मिलाने आए एनमडेसी इस पार्थ संयंत्र भू अधिगरहन प्रभावित 61 बेटियों को नौकरी मिलने का रास्ता हुआ साफ सुकमा जेले के चावल घुटाले की जाच को लेकर भाजपा ने किया धर्ना प्रदर्शन राजपाल के नाम सौपा ग्यापन जीला अस्तेरी कोरोना टास्क फोर्स की बैठक में सभी चेक पोस्ट पर 24 घंटे कोविड-19 की जाच करने कलेक्टर ने दिये निर्देश और शहर एवं आसपास के ग्रामीट छेत्रों में रुक रुक कर हो रही जमा जम बारिश रे किसानों नेली राहत की सांस बस्तर की बात में आज सर्फ इतना ही फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ नमस्कार झाल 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 झाल